दोस्तो अज 16,550 call and 16,550 food के उपर हम straddle apply करने वाले थे लेकिन देखिए दोस्तो straddle apply करने के लिए जो opportunity हम देख रहे थे वो opportunity हमको आज नहीं मिला इसलिए दिखिए हम आज कोई भी position नहीं लिये हैं मैंने इसको एक बार refresh भी कर देता हूँ देखिए refresh करने के बाद आपको कोई भी trade नहीं दिखेगा तो दोस्तो आज market का जो moment था moment पर sideways रहने वाला था लेकिन थोड़ा सा मैंने ये level के आज़ पास expect कर रहा था कि market थोड़ा सा नीचे की तरफ आये 16,450, 16,500 इसी level के आज़ पास एक बार market आके stable हो जाए उसके बाद हम straddle या strangle अपलाई करेंगे लेकिन market आज 16,550 ये level के आज़ पास open होने के बाद इसी level से थोड़ा उपर की तरफ move दिखाया हम wait कर रहे थे day high से अगर हमको selling pressure दिखने के लिए मिलेगा 16,500 के आज़ पास अगर market आ जाता है तो हम 16,550 call और 16,500 put के ऊपर strangle अपलाई करेंगे लेकिन हमको हमारी rule के हिसाफ से entry करने के लिए opportunity नहीं मिला इसलिए दोस्तों हमाज कोई भी position नहीं लिए हैं तो ये वीडियो के माध्यम से आपको क्या सिखने के लिए मिला